नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं अज़की प्रमूख खबरों पर देव यानी खोबरागडी की मांदरी पर उठे सवाल सरकार ने दिल्ली उच्चने एले में कहां कि आएफस अधिकारी तथा नियूज यार्क में पूर्व उपव महावाणी जद्दूद देवयानी खोबरागडी ने कानून का उलंकन करते हुए अपनी दो पुत्रियों के लिए अमेरिकी वभारतिय पासपोर्ट हासिल किये और विदेश मंतराले को सूचित नहीं किया इससे उनके सत्तता एवं इमानदारी पर गंभीर सवाल उत्पन होते हैं विदेश मंतराले ने अदालत के समक्ष दाखिल किये गए अपने हलफ नामे में कहा कि देवयानी ने कहा था कि अमेरिकी पासपोर्ट केवल अमेरिका की यात्रा के लिए थे उनके इस कदन से उनके गलत काम की गंभीरता कम नहीं होती और यहां भारतीय पासपोर्ट कानून का घोर उलंगन है तुर्की में आत्मगाती हमला 31 लोगों की मौत इस्लामिक स्टेट के एक संदिगदा आत्मगाती हमलावार ने तुर्की के सांस्कूर्ति केंद्र पर बम विस्पोर्ट किया जिससे 31 लोगों की जान चली गई इस्लान पर सामाजिक कारेकरता सीरिया के कजबे कोबेन में साहत आभियान की तैयारियों में जुटे थे यह विस्पोर्ट कोबेन की सीमा से लगे तुर्की के सूरक नगर स्थित केंद्र में हुआ मारे गए लोगों में अधिकजर विश्वे विध्याले के चात्र थे जो कोबेन में पुनर निर्मान मदद की योजना बना रहे थे कोबेन पर महिनों तक इस्लामिक स्टेट का कबजा था हालाकि जनवरी में कुर्देश बलो ने फिर अपना कबजा जमा लिया केजरिवाल के खिलाफ जमानती वारंट दिली के मुखे मतरी अरवीन केजरिवाल के खिलाफ पिछले साल लोग सभाच चुनाओ के लिए प्रचार के दोरान आपती जनव टिपणिया करने पर अमेठी की अदालत ने एक जमानती वारंट जारी किया अमेटी चिले में मुस्ताफिर खाना की दिवानी आदालत में वारंट जारी करते हुए केजरीवाल से 8 अगस को पेश होने के लिए कहा केजरीवाल ने औरंगाबाद में आम अद्मी पार्टी के प्रत्याशी गुमार विश्वास के समर्थन में आईजे जनसभा को संबोधित करते हुए कधित रूप से गहा था कि भाचपा या कॉंग्रेस को वोट देना धर्मा और देश को धोका देने वाला काम होगा